हेलो दोस्तों, आप सबी हेल्दी हैं और बुक रेडिंग को एंचॉई कर रहे हैं दोस्तों आपने पिछली वीडियो में रेडिंग के बेनेफिट्स की बात की थी आज हम बात करेंगे कि हाँ में एक अच्छा रेडर कैसे बन सकते हैं और साथ ही हम जानेंगे उन हैबिट्स के बारे में जो आपको एक एक एफेक्टिव रेडर बनाएंगे तो आए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों बहुत सारे नए रेडर्स जो होते हैं वो अपना सारा टाइम इन बातों में ही लगा देते हैं कि वो क्या पढ़ें कितना पढ़ें कहां से पढ़ें सुबा में पढ़े हैं, शाम में पढ़े हैं, 10 पेज पढ़े हैं, 20 पेज पढ़े हैं और reading को बहुत जादा seriously ले लेते हैं मैं आपको suggest करूँगा कि reading को आप casual attitude के साथ approach करें जैसे हम अपनी day to day life में बाखी चीजों का approach करते हैं लाइक टीवी देखना, फोन चलाना, खाना खाना, दोस्तों से बाते करना, बाहर घूमना हम एक बहुतर रीडर तभी बन पाएंगे जब हम reading को reading की तरह ही लेंगे दोस्तों मैंने ये भी देखा है कि बहुत सरे लोग जो book reading को start करना चाहते हैं लेकिन इस बात में ही उलज जाते हैं कि वो कहां से शुरू करें और क्या पढ़ें fiction पढ़ें, non-fiction पढ़ें, autobiographies पढ़ें या journal पढ़ें, drama देखें या thriller को पढ़ें इसके लिए मैं suggest करूँगा कि हम random books को पढ़ें और धीरे-धीरे अपने interest को bid करें इसके लवाँ जब हम अलग-अलग तरह की books पढ़ते हैं तो हमारी सोच भी कई गुना वड़ती है दोस्तों बहुत सारे लोग ये भी बोलते हैं कि उनका daily schedule इतना busy होता है कि उन्हें पढ़ने का time भी नहीं मिलता इसके लिए दोस्तों मैं आपको suggest करूँगा कि आप अपने time pockets को use कर सकते हैं आप जाना चाहेंगे कि ये time pockets क्या होते हैं दोस्तों ये time pockets hundreds of minutes हैं जो हमारे सामने से बड़ी आसानी से निकल जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता इसके जब आप बस ये train में travel कर रहे होते हैं या आप किसी restaurant में या किसी theater में किसी का wait कर रहे होते हैं आप घर के काम कर रहे होते हैं और काम के दौरान आपको extra time मिलता है ये वो सारा time होता है जो हम अंजाने में waste कर देते हैं और अगर इस time का सही इस्तेमाल करें तो हम daily reading को बढ़ा सकते हैं कि तो सो जनरली एक page में 250 words होते हैं और एक विज्ञानिक research का मानना है कि average human एक दिन में 7000 words बोलता है यानि कि लगबग 30 pages पट हम क्या बोलते हैं कभी हमने यह सोचा है most of the time हमारी बाते non productive topics के उपर होती हैं like chatting करना gossiping करना और हम अपने आसपास के logo को या आसपास के events को ही discuss करते हैं एक मेरा favorite quote है small mind discuss people average mind discuss events but the great mind discuss ideas इसलिए हमें daily discussion में books और उनके अंदर के ideas को discuss करना चाहिए और अपनी reading skills को better करना चाहिए दोस्तो readers को एक issue ये भी होता है कि वो जो पढ़ते हैं उसी जादा लंबे समय तक याद नहीं रख पाते research कहती है कि fresh पढ़ीवी चीज को लगबग हम 5 मिन तक याद रख सकते हैं बट अगर उसी पढ़ीवी चीज को हम 10 मिन बाद फिर से repeat करें तो एक महीने बाद हम उसमें से 30% data को याद रख पाते हैं और अगर एक दिन बाद फिर से repeat करें तो एक महीने बाद लगबग उसमें से हमें 50% information याद रहती है लेकिन अगर हम पूरे महीने में उस चीज को लगाता चार बार repeat करें तो एक महीने बाद लगबग हमें वो सारी चीजे याद रहती है इसलिए दोस्तों बहतर result के लिए जो आप पढ़ते हैं उसको लगाता repeat करें अगर चैनल पर आप नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब का न न भूलें वीडियो इनफोर्मेटिव लगा हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए keep reading चैनल